C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 7 की विज्ञान की पाठ्यपुस्तक। पाठ तेरह, गति एवं समय, पृष्ठ एक सौ बावन।
कक्षा छह में आपने विभिन्न प्रकार की गतियों के बारे में पढ़ा था। आपने ये पढ़ा था कि किसी वस्तु की गति किसी सरल रेखा के अनुदिश, वर्तुल यानी वृत्ताकार अथवा आवर्ती हो सकती है। क्या आपको ये तीन प्रकार की गतियाँ याद हैं? सारणी तेरह दशमलव एक में गतियों के कुछ सामान्य उदाहरण दिए गए हैं। प्रत्येक उदाहरण में गति का प्रकार पहचानिए। यहाँ पृष्ठ एक सौ बावन पर सारणी तेरह दशमलव एक दी गई है, जिसमें विभिन्न प्रकार की गतियों के कुछ उदाहरण हैं। इस सारणी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में गति के कुछ उदाहरण दिए गए हैं और दूसरे भाग में लिखा है गति का प्रकार सरल रेखा के अनुदिश, वर्तुल या आवर्ती। दिए गए उदाहरण हैं मार्च पास्ट करते सैनिक,
सीधी सड़क पर चलती बैलगाड़ी,
दौड़ते धावक के हाथों की गति,
चलती साइकिल के पैडल की गति,
सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की गति,
झूले की गति।
लोलक की गति।
ये हमारा सामान्य अनुभव है कि कुछ वस्तुओं की गति मंद होती है, जबकि कुछ अन्य वस्तुओं की गति तीव्र होती है। तेरह दशमलव एक, मंद अथवा तीव्र। हम जानते हैं कि कुछ वाहन अन्य वाहनों की तुलना में अधिक तीव्र गति करते हैं। यहाँ तक कि एक ही वाहन विभिन्न समयों पर तीव्र अथवा मंद गति करता है। सरल रेखीय पथ के अनुदिश गति करने वाली दस वस्तुओं की सूची बनाइए। इन वस्तुओं की गति को दो वर्गों मंद तथा तीव्र में बांटिए। आपने ये कैसे निश्चित किया कि कौन सी वस्तु मंद गति कर रही है और कौन सी वस्तु तीव्र गति कर रही है? यदि किसी सड़क पर कई वाहन एक ही दिशा में गति कर रहे हैं तो हम ये सरलता से बता सकते हैं कि उनमें से कौन सा वाहन अन्य की तुलना में तीव्र गति कर रहा है। आइए हम सड़क पर चलने वाले वाहनों की गति को जानते हैं।
क्रियाकलाप तेरह दशमलव एक। चित्र तेरह दशमलव एक को समझिए। इसमें किसी क्षण पर सड़क पर एक ही दिशा में गति करते कुछ वाहनों की स्थिति बताई गई है। अब चित्र तेरह दशमलव दो को समझिए। इसमें उन्हीं वाहनों की कुछ समय पश्चात की स्थिति बताई गई है। दोनों चित्रों के प्रेक्षणों के आधार पर यहाँ दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। कौन सा वाहन सबसे तीव्र गति कर रहा है? इनमें सबसे मंद गति कौन कर रहा है?
कौन मंद अथवा तीव्र गति करता है, इसका निर्णय करने में वस्तुओं द्वारा किसी दिए गए काल अंतराल में चली गई दूरी हमारी सहायता कर सकती है। उदाहरण के लिए कल्पना कीजिए, आप अपने मित्र को विदा करने बस अड्डे जा रहे हैं। मान लीजिए आप बस के चलते ही अपनी साइकिल के पेडल मारने लगते हैं।
पृष्ठ एक सौ तिरपन।
पाँच मिनट के पश्चात आपके द्वारा चली गई दूरी बस द्वारा चली गई दूरी से काफी कम होगी। क्या आप तब ये कहेंगे कि बस साइकिल से तीव्र गति कर रही है? यहां पृष्ठ एक सौ तिरपन पर दो चित्र दिए गए हैं। पहला चित्र है तेरह दशमलव एक, जिसमें सड़क पर एक ही दिशा में गति करते वाहन बताए गए हैं, और दूसरा चित्र है तेरह दशमलव दो, जिसमें बताए गए वाहनों की कुछ समय पश्चात की स्थिति बताई गई है।
हम प्रायः ये कहते हैं कि तीव्र चलने वाले वाहनों की चाल अधिक होती है। 100 मीटर दौड़ में ये निर्णय करना सरल होता है कि किसकी चाल अधिकतम है। जो धावक 100 मीटर दूरी तय करने में सबसे कम समय लेता है, उसकी चाल अधिकतम होती है। तेरह दशमलव दो चाल। आप कदाचित चाल शब्द से परिचित हैं। ऊपर दिए गए उदाहरण में अधिक चाल से ये संकेत मिलता है कि किसी दी गई दूरी को कम समय में तय किया गया है अथवा किसी दिए गए समय में अधिक दूरी तय की गई है। दो या अधिक वस्तुओं में कौन तीव्रतम गति कर रहा है, इसे ज्ञात करने की सबसे सुविधाजनक विधि ये है कि हम इनके द्वारा किसी एकांक समय में तय की गई दूरी ज्ञात करें। इस प्रकार यदि हम दो बसों द्वारा एक घंटे में तय की गई दूरी जानते हैं, तब हम ये बता सकते हैं कि उनमें से कौन अपेक्षाकृत मंद है। किसी वस्तु द्वारा एकांक समय में तय की गई दूरी को हम उस वस्तु की चाल कहते हैं।
जब हम ये कहते हैं कि कोई कार 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से गति करती है, तो इससे ये ज्ञात होता है कि वो कार एक घंटे में 50 किलोमीटर दूरी तय करेगी। तथापि कोई कार बिरले ही एक घंटे तक किसी नियत चाल यानी समान गति से चलती है। वास्तव में वो धीमी चाल से गति आरंभ करके फिर अपनी चाल बढ़ाती है। अतः जब हम ये कहते हैं कि किसी कार की चाल 50 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो प्रायः हम केवल कार द्वारा एक घंटे में तय की गई दूरी पर ही विचार करते हैं। हम इसकी चिंता नहीं करते कि इस एक घंटे की अवधि में कार नियत चाल से चलती रही अथवा नहीं। वास्तव में यहाँ परिकलित की गई चाल कार की औसत चाल है। इस पुस्तक में हम औसत चाल के लिए चाल शब्द का ही उपयोग करेंगे।
पृष्ठ एक सौ चौवन।
अतः हम तय की गई कुल दूरी को लिए गए कुल समय से विभाजित करके चाल प्राप्त करते हैं। इस प्रकार चाल बराबर तय की गई कुल दूरी बटे लिया गया कुल समय।
अपने दैनिक जीवन में हम बिरले ही लंबी दूरियों तक अथवा अधिक समय तक वस्तुओं को एक नियत चाल से गति करते हुए जानते हैं। यदि किसी सरल रेखा के अनुदिश गति करने वाली वस्तु की चाल परिवर्तित होती रहती है तो उस वस्तु की चाल असमान कही जाती है। इसके विपरीत किसी सरल रेखा के अनुदिश वस्तु की नियत चाल से गति एक समान गति कहलाती है। इस स्थिति में औसत चाल वही है जो वास्तविक चाल है। यदि हम किसी वस्तु द्वारा किसी निश्चित दूरी को तय करने में लगे समय को माप लें तो हम उस वस्तु की चाल ज्ञात कर सकते हैं। कक्षा छह में आपने दूरी मापना सीखा था, परंतु हम समय कैसे मापते हैं, आइए पता लगाएँ।
तेरह दशमलव तीन, समय की माप। यदि आपके पास घड़ी नहीं है तो आप ये कैसे निश्चित करेंगे कि अब क्या समय हो गया है? क्या कभी आपको ये जानने की उत्सुकता हुई है कि हमारे बुजुर्ग किस प्रकार केवल छाया देखकर दिन के समय का अनुमान लगाते थे? क्या कभी आपको ये जानने की उत्सुकता हुई है कि हमारे बुजुर्ग किस प्रकार केवल छाया देखकर दिन के समय का अनुमान लगा लेते थे? हम एक माह के काल अंतराल को कैसे मापते हैं? हम एक वर्ष के काल अंतराल को कैसे मापते हैं? समय की माप से हमारा तात्पर्य काल अंतराल की माप से है। बोलचाल में जब हम समय मापने के लिए किसी घड़ी के उपयोग के बारे में चर्चा करते हैं, तब हमारा अभिप्राय काल अंतराल का मापन ही होता है।
हमारे पूर्वजों ने ये जाना कि प्रकृति में बहुत सी घटनाएँ निश्चित अंतरालों के पश्चात स्वयं दोहराती हैं। उदाहरण के लिए उन्होंने ये पाया कि सूर्य प्रतिदिन प्रातः उदय होता है। एक सूर्योदय से अगले सूर्योदय के बीच के समय को एक दिन कहा गया। इसी प्रकार एक अमावस्या यानी नवचंद्र से अगली अमावस्या के बीच के समय की माप माह के रूप में की गई। एक वर्ष उस समय के लिए नियत किया गया जितने समय में पृथ्वी सूर्य की एक परिक्रमा पूरी करती है। प्रायः हमें एक दिन से काफी छोटे समय अंतरालों को मापने की भी आवश्यकता पड़ती है। संभवतः समय मापने की सबसे सामान्य युक्ति घड़ियाँ ही हैं, जैसा कि चित्र 13.3 में दिया गया है। क्या आपको कभी ये जानने की उत्सुकता हुई है कि घड़ियाँ समय कैसे मापती हैं? घड़ियों की कार्यविधि काफी जटिल होती है, परंतु सभी घड़ियों में आवर्ती गति का उपयोग किया जाता है।
यहाँ पृष्ठ एक सौ चौवन पर चित्र 13.3 दिया गया है। इसमें कुछ सामान्य घड़ियाँ दी गई हैं, ए, बी और सी। पहली घड़ी दीवार घड़ी है, दूसरी मेज घड़ी और तीसरी अंकक यानी डिजिटल घड़ी है। पृष्ठ 155।
आवर्ती गति का एक चिर परिचित उदाहरण सरल लोलक है। सरल लोलक धातु के छोटे गोले अथवा पत्थर के टुकड़े को किसी दृढ़ स्टैंड से धागे द्वारा निलंबित करके बनाया जा सकता है, जैसा कि चित्र 13.4 ए भाग में दिया गया है। धातु के गोले को लोलक का गोलक कहते हैं। जैसा कि चित्र 13.4 भाग ए में दिया गया है, इस चित्र में लोलक को अपनी माध्य स्थिति पर विराम अवस्था में बताया गया है। जब लोलक के गोले को धीरे से एक ओर ले जाकर मुक्त करते हैं तो ये इधर-उधर गति करना आरंभ कर देता है, जैसा कि चित्र 13.4 भाग बी में बताया गया है। सरल लोलक की ये गति आवर्ती अथवा दोलन गति का एक उदाहरण है।
जब लोलक का गोलक अपनी माध्य स्थिति ओ से आरंभ करके ए तक, फिर ए से बी एवं बी से वापस ओ पर आता है तो ये कहा जाता है कि लोलक ने एक दोलन पूरा कर लिया है। लोलक तब भी एक दोलन पूरा करता है जब इसका गोलक एक चरम स्थिति ए से दूसरी चरम स्थिति बी पर तथा बी से वापस ए पर आ जाता है। सरल लोलक एक दोलन पूरा करने में जितना समय लगाता है उसे सरल लोलक का आवर्तकाल कहते हैं। यहाँ पृष्ठ 155 पर चित्र 13.4 दिया गया है। यहाँ चित्र के दो भाग दिए गए हैं। पहले भाग ए में एक सरल लोलक दिया गया है और दूसरे भाग बी में दोलन करते सरल लोलक के गोलक की विभिन्न स्थितियाँ दी गई हैं।
क्रियाकलाप 13.2 लगभग एक मीटर लंबा धागा अथवा डोरी लेकर चित्र 13.4 भाग ए में बताए अनुसार एक सरल लोलक बनाइए। यदि पास में कोई पंखा चल रहा है तो उसे बंद कीजिए। लोलक के गोलक को अपनी माध्य स्थिति पर विराम में आने दीजिए। गोलक के नीचे फर्श पर अथवा इसके पीछे दीवार पर उसकी माध्य स्थिति को एक चिन्ह द्वारा अंकित कीजिए। लोलक का आवर्तकाल मापने के लिए हमें विराम घड़ी की आवश्यकता होगी। यदि विराम घड़ी उपलब्ध नहीं है तो मेज घड़ी अथवा कलाई घड़ी उपयोग की जा सकती है।
लोलक को गति में लाने के लिए गोलक को पकड़िए और इसे धीमे से एक ओर ले जाइए। ये सुनिश्चित कीजिए कि जब आप गोलक को विस्थापित कर रहे हों तो इससे बंधी डोरी तनी हुई हो। अब गोलक को विस्थापित स्थिति से मुक्त कीजिए। ध्यान रखिए, गोलक को छोड़ते समय इसे धक्का नहीं लगना चाहिए। जिस समय गोलक अपनी माध्य स्थिति पर है, उस समय घड़ी का समय नोट कीजिए। माध्य स्थिति की बजाय आप उस स्थिति से भी समय नोट करना आरंभ कर सकते हैं जब गोलक अपनी किसी एक चरम स्थिति पर है। लोलक द्वारा 20 दोलन पूरा करने में लगा समय मापिए। सारणी 13.2 में अपने प्रेक्षण लिखिए। इसमें दिया गया प्रेक्षण केवल एक नमूना है। आपके प्रेक्षण इससे भिन्न हो सकते हैं। इस क्रियाकलाप को तीन चार बार दोहराइए और अपनी प्रेक्षण सारणी में लिखिए। 20 दोलनों को पूरा करने में लगे समय को 20 से भाग देकर एक दोलन में लगा समय अर्थात लोलक का आवर्तकाल प्राप्त कीजिए। पृष्ठ एक सौ छप्पन।
यहाँ पृष्ठ 156 पर सारणी 13.2 दी गई है। यहाँ लिखा है, सरल लोलक का आवर्तकाल। डोरी की लंबाई बताई गई है 100 सेंटीमीटर। इस सारणी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में लिखा गया है 20 दोलनों के लिए लिया गया समय और दूसरे भाग में लिखा है आवर्तकाल। दोनों भागों के समय को सेकंड्स में लिखा गया है। पहला उदाहरण बताया गया है 20 दोलनों के लिए लिया गया समय है 42 सेकंड और आवर्तकाल है 2.1 सेकंड। दो भाग खाली छोड़े गए हैं, जिनको आपको भरना है। क्या आपके लोलक का आवर्तकाल हर बार लगभग समान आता है? ध्यान रखिए, आरंभिक विस्थापन में थोड़ा परिवर्तन आपके लोलक के आवर्तकाल को प्रभावित नहीं करता है। आजकल अधिकांश घड़ियों में एक या दो सेलों वाले विद्युत परिपथ होते हैं। इन घड़ियों को क्वार्ट्ज घड़ी कहते हैं। इनके द्वारा मापा गया समय पहले उपलब्ध घड़ियों द्वारा मापे गए समय से अधिक यथार्थ होता है।
समय तथा चाल के मात्रक। समय का मूल मात्रक सेकंड है। इसका प्रतीक एस है। समय के बड़े मात्रक मिनट तथा घंटा यानी आवर हैं। आप पहले ही जानते हैं कि ये मात्रक किस प्रकार एक दूसरे से संबंधित हैं। चाल का तथाकथित मूल मात्रक क्या है? चूँकि चाल दूरी बटा समय है, अतः चाल का मूल मात्रक मीटर प्रति सेकंड है।
वास्तव में इसे अन्य मात्रकों जैसे मीटर प्रति मिनट अथवा किलोमीटर पर आवर में भी व्यक्त किया जा सकता है। आपको ये याद रखना चाहिए कि सभी मात्रकों के प्रतीकों को एक वचन में लिखा जाता है। उदाहरण के लिए हम 50 किलोमीटर लिखते हैं, न कि 50 किलोमीटर्स अथवा 8 सेंटीमीटर लिखते हैं, न कि 8 सेंटीमीटर्स।
आवश्यकता के अनुसार समय के विभिन्न मात्रकों का उपयोग किया जाता है। उदाहरण के लिए, आपकी आयु को दिनों अथवा घंटों में व्यक्त करने की अपेक्षा वर्षों में व्यक्त करना सुविधाजनक होता है। इसी प्रकार घर से विद्यालय तक की दूरी को तय करने में लगे समय को वर्षों में व्यक्त करना बुद्धिमानी नहीं है। एक सेकंड का काल अंतराल कितना छोटा अथवा बड़ा होता है। ज़ोर से 2001 पुकारने में लगा समय लगभग एक सेकंड होता है। 2001 से 2010 तक ज़ोर ज़ोर से गिनकर आप इसका सत्यापन कर सकते हैं। किसी सामान्य स्वस्थ युवा की विराम की स्थिति में नाड़ी एक मिनट में बहत्तर बार अर्थात 10 सेकंड में लगभग 12 बार स्पंदन करती है, यानी धड़कती है। बूझो ये जानने के लिए उत्सुक है कि एक दिन में कितने सेकंड तथा एक वर्ष में कितने घंटे होते हैं। क्या आप उसकी सहायता कर सकते हैं?
इस खोज के विषय में एक रोचक कहानी है कि किसी दिए गए लोलक का आवर्तकाल नियत होता है। आपने सुप्रसिद्ध वैज्ञानिक गैलीलियो गैलीली 1564 से 1642 ईस्वी का नाम सुना होगा। कहा जाता है कि एक बार गैलीलियो गिरजाघर में बैठे थे। उन्होंने ये देखा कि छत से जंजीर द्वारा लटका कोई लैंप एक ओर से दूसरी ओर धीमी गति कर रहा है। उन्हें ये पाकर आश्चर्य हुआ कि लैंप के एक दोलन पूरा करने के अंतराल में उनकी नब्ज, स्पंद यानी धड़कन की संख्या हर बार समान होती है। गैलीलियो ने अपने परीक्षण को सत्यापित करने के लिए विभिन्न लोलकों के साथ प्रयोग किए। उन्होंने ये पाया कि किसी दी गई लंबाई का लोलक सदैव एक दोलन पूरा करने में समान समय लेता है। इस प्रेक्षण ने लोलक युक्त घड़ियों के विकास को एक नई दिशा प्रदान की। कमानी युक्त घड़ियाँ और कलाई की घड़ियाँ लोलक युक्त घड़ियों का परिष्कृत रूप थीं।
पृष्ठ एक सौ सत्तावन।
जब लोलक वाली घड़ियाँ प्रचलित नहीं हुई थीं, तब संसार के विभिन्न भागों में समय मापन के लिए बहुत सी युक्तियों का उपयोग किया जाता था। धूप घड़ी, जल घड़ी, रेत घड़ी इस प्रकार की युक्तियों के कुछ उदाहरण हैं। संसार के विभिन्न भागों में इन युक्तियों के भिन्न भिन्न डिजाइन बनाए गए, जैसा कि चित्र तेरह दशमलव पाँच में दिया गया है। यहाँ पृष्ठ एक सौ सत्तावन पर चित्र तेरह दशमलव पाँच दिया गया है, जिसमें प्राचीन काल में प्रयुक्त समय मापन की कुछ युक्तियाँ दी गई हैं। इस चित्र में तीन भाग हैं। ए भाग में नई दिल्ली में जंतर मंतर में धूप घड़ी दी गई है। बी भाग में रेत घड़ी और सी भाग में जल घड़ी दी गई है।
तेरह दशमलव चार। चाल मापना। समय तथा दूरियाँ कैसे मापें, ये सीखने के पश्चात आप किसी वस्तु की चाल परिकलित कर सकते हैं। पहेली ये जानने के लिए उत्सुक है कि जब लोलक वाली घड़ियाँ नहीं थीं, तब समय कैसे मापा जाता था। आइए फर्श के अनुदिश गतिमान किसी गेंद की चाल ज्ञात करें। क्रियाकलाप तेरह दशमलव तीन। चाक के चूर्ण अथवा चूने से फर्श पर एक सरल रेखा खींचिए तथा अपने मित्र से कहिए कि वो इस रेखा से एक से दो मीटर दूर खड़ा हो। अब मित्र से कहिए कि वो फर्श के अनुदिश इस सरल रेखा के लंबवत किसी गेंद को धीरे से लुढ़काए। जिस क्षण गेंद सरल रेखा को पार करती है तथा जिस क्षण वह विराम में आती है, दोनों बार समय नोट कीजिए, जैसा कि चित्र तेरह दशमलव छह में दिया गया है। गेंद विराम में आने में कितना समय लेती है? जिस बिंदु पर गेंद रेखा को पार करती है तथा जिस बिंदु पर वह विराम में आती है, इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी मापिए। इसे मापने के लिए आप किसी पैमाने अथवा मापक फीते का उपयोग कर सकते हैं। इस क्रियाकलाप को विभिन्न समूह बारी-बारी से दोहराएँ तथा सभी मापों को सारणी तेरह दशमलव तीन में लिखिए। प्रत्येक समूह के पाठ्यांकों से गेंद की चाल परिकलित कीजिए। पृष्ठ एक सौ अट्ठावन।
यहाँ पृष्ठ एक सौ अट्ठावन पर चित्र तेरह दशमलव छह दिया गया है। इस चित्र में गेंद की चाल को मापते हुए एक बालक का चित्र दिया गया है।
इसी पृष्ठ पर सारणी तेरह दशमलव तीन दी गई है, जिसमें गतिमान गेंद द्वारा चली गई दूरी तथा लिया गया समय लिखा गया है। इस सारणी को चार भागों में विभाजित किया है। पहले भाग में लिखा है समूह का नाम, दूसरे भाग में लिखा है गेंद द्वारा चली गई दूरी मीटर में, तीसरे भाग में लिखा है लिया गया समय सेकंड में, और चौथे भाग में चाल दी गई है। चाल बराबर तय की दूरी बटे लिया गया समय। आपको यह सारणी भरनी है। क्या आप अपने चलने अथवा साइकिल चलाने की चाल की तुलना अपने मित्र की चाल से करना चाहेंगे? इसके लिए आपको अपने घर अथवा किसी अन्य बिंदु से अपने विद्यालय की दूरी जानने की आवश्यकता होगी। तब आप सभी इस दूरी को तय करने में लगे समय को मापकर एक दूसरे की चाल परिकलित कर सकते हैं। ये जानना आपके लिए रोचक हो सकता है कि आप में से किसकी चाल सबसे अधिक है। सारणी तेरह दशमलव चार में कुछ जीवों की चाल किलोमीटर प्रति घंटा में दी गई है। आप स्वयं इनकी चाल को मीटर प्रति सेकंड में परिकलित कर सकते हैं। उपग्रहों को पृथ्वी की कक्षा में प्रमोचित यानी छोड़ना करने वाले रॉकेट प्रायः आठ किलोमीटर प्रति सेकंड तक की चाल प्राप्त कर लेते हैं। इसके विपरीत कछुआ केवल आठ सेंटीमीटर प्रति सेकंड लगभग की चाल से चल सकता है। क्या आप ये परिकलित कर सकते हैं कि कछुए की तुलना में रॉकेट की चाल कितनी गुनी है? यदि आपको किसी वस्तु की चाल ज्ञात हो जाए तो आप दिए गए समय में उसके द्वारा चली गई दूरी ज्ञात कर सकते हैं। आपको केवल चाल को समय से गुणा ही करना होगा। इस प्रकार चली गई दूरी बराबर चाल गुणा समय। आप ये भी ज्ञात कर सकते हैं कि दी गई चाल से चलने वाली कोई वस्तु किसी दूरी को कितने समय में तय करेगी। लिया गया समय बराबर दूरी बटे चाल।
सामान्यतः उपलब्ध घड़ियों द्वारा मापा जा सकने वाला सबसे कम समय अंतराल एक सेकंड है। तथापि अब ऐसी विशिष्ट घड़ियाँ उपलब्ध हैं जो एक सेकंड से छोटे समय अंतरालों को माप सकती हैं। इनमें से कुछ घड़ियाँ एक सेकंड के दस लाखवें भाग और यहाँ तक कि एक अरबवें भाग तक के समय अंतराल माप सकती हैं। आपने माइक्रोसेकंड तथा नैनोसेकंड जैसे शब्द सुने होंगे।
एक माइक्रोसेकेंड सेकंड का दस लाखवां भाग होता है। एक नैनो सेकेंड सेकंड का एक अरबवां भाग होता है। इतने छोटे समय अंतरालों को जो घड़ियां मापती हैं, उनका उपयोग वैज्ञानिक अनुसंधानों के लिए किया जाता है। खेलों में जिन समय मापने की युक्तियों का उपयोग होता है, वे सेकंड के दसवें अथवा सौवें भाग तक के समय अंतराल माप सकती हैं। इसके विपरीत ऐतिहासिक घटनाओं के समयों को शताब्दियों अथवा सहस्त्राब्दियों में व्यक्त किया जाता है। तारों तथा ग्रहों की आयु को प्रायः अरबों वर्ष में व्यक्त करते हैं। क्या आप उन काल अंतरालों के परास की कल्पना कर सकते हैं जिनसे हमें व्यवहार करना पड़ता है? पृष्ठ एक सौ उनसठ।
पृष्ठ एक सौ उनसठ पर सारणी तेरह दशमलव चार दी गई है। इस सारणी में कुछ जंतुओं द्वारा प्राप्त की जा सकने वाली तीव्रतम चाल बताई गई है। इस सारणी को तीन भागों में विभाजित किया है। पहला भाग है वस्तु का नाम, दूसरा भाग है चाल, जिसे दिया गया है किलोमीटर प्रति घंटा में, और तीसरा भाग है चाल का, जिसे किलोमीटर प्रति घंटा से मीटर प्रति सेकंड में परिकलित किया गया है। उदाहरण के लिए पहली वस्तु का नाम है बाज, जिसकी चाल किलोमीटर प्रति घंटा में 320 है। परिकलित करने के बाद बाज की चाल मीटर प्रति सेकंड में कुछ इस प्रकार से दी गई है। 320 गुणा 1000 बटे 60 गुणा 60। बाकी दी गई वस्तुओं के नाम हैं चीता,
ब्लू फिश, गिलहरी,
खरगोश, घरेलू चूहा, भीमकाय कछुआ।
मानव और घोंघा।
इन सभी की चाल किलोमीटर प्रति घंटा में दी गई है। आपको इस चाल को मीटर प्रति सेकंड में परिकलित करना है।
बूझो ये जानना चाहता है कि क्या कोई ऐसी युक्ति है जो चाल मापती है? आपने स्कूटर अथवा मोटरसाइकिलों पर एक मीटर लगा हुआ पाया होगा। इसी प्रकार कारों, बसों तथा अन्य वाहनों के डैशबोर्डों पर मीटर पाए जा सकते हैं, जैसा कि चित्र तेरह दशमलव सात में दिया गया है। चित्र तेरह दशमलव सात में किसी कार का डैशबोर्ड दिया गया है। ध्यान दीजिए, इनमें से किसी एक मीटर के एक कोने पर किलोमीटर प्रति घंटा लिखा है।
इसे चाल मापी यानी स्पीडोमीटर कहते हैं। इससे सीधे ही किलोमीटर प्रति घंटा में चाल ज्ञात हो जाती है। इसमें एक अन्य मीटर भी होता है, जो वाहन द्वारा तय की गई दूरी मापता है। इस मीटर को पथमापी या ओडोमीटर कहते हैं। यहाँ पृष्ठ एक सौ उनसठ पर चित्र 13.7 दिया गया है। इस चित्र में कार के डैशबोर्ड के दो चित्र दिए गए हैं, जिसमें चाल मापी यानी स्पीडोमीटर का चित्र दिया गया है और साथ ही पथमापी यानी ओडोमीटर का चित्र भी दिया गया है। इसमें चाल को किलोमीटर प्रति घंटा में बताया गया है। पृष्ठ 160।
विद्यालय की पिकनिक के लिए जाते समय पहेली ने यह निश्चय किया कि वो यात्रा समाप्त होने तक हर 30 मिनट के पश्चात बस की पथमापी का पाठ्यांक अपनी नोटबुक पर लिखेगी। इसके पश्चात उसने अपने पाठ्यांक सारणी 13.5 में लिखे। यहाँ पृष्ठ 160 में सारणी 13.5 दी गई है। इस सारणी में यात्रा के विभिन्न समयों पर पथमापी के पाठ्यांक लिखे गए हैं। इस सारणी को तीन भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में लिखा है समय। यह समय ए एम में दिया गया है। दूसरा भाग है पठमापी का पाठ्यांक और तीसरा भाग है आरंभिक बिंदु से दूरी। समय के पहले चरण में लिखा है 8 ए एम। पथमापी का पाठ्यांक है 36,540 किलोमीटर। आरंभिक बिंदु से दूरी है शून्य किलोमीटर।
दूसरे भाग में दिया गया समय है आठ बजकर तीस मिनट, जो कि एएम में दिया गया है। पथमापी का पाठ्यांक दिया गया है छत्तीस हजार पाँच सौ साठ किलोमीटर। आरंभिक बिंदु से दूरी दी गई है 20 किलोमीटर।
तीसरे भाग में लिखा है समय सुबह के नौ बजे यानी 9 ए एम। पथमापी का पाठ्यांक दिया गया है 36,580 किलोमीटर और आरंभिक बिंदु से दूरी है 40 किलोमीटर।
अगला दिया गया समय है नौ बजकर तीस मिनट, जो कि एएम में दिया गया है। पथमापी का दिया गया पाठ्यांक है छत्तीस हजार छह सौ किलोमीटर। आरंभिक बिंदु से दूरी है 60 किलोमीटर।
आखिरी समय दिया गया है 10 बजे। ये समय सुबह के समय यानी ए एम का है। पथमापी का अंतिम पाठ्यांक है 36,620 किलोमीटर और आरंभिक बिंदु से दूरी है 80 किलोमीटर।
क्या आप बता सकते हैं कि पिकनिक स्थल विद्यालय से कितनी दूर था? क्या आप बस की चाल परिकलित कर सकते हैं? सारणी को समझकर बूझो ने पहेली से पूछा कि क्या वो बता सकती है कि 9:45 एम तक उसकी बस ने कितनी दूरी तय कर ली थी। पहेली के पास इस प्रश्न का कोई उत्तर नहीं था। वे अपने शिक्षक के पास गए। शिक्षक ने उनसे कहा कि इस समस्या को हल करने का एक ढंग यह है कि हम दूरी समय ग्राफ खींचें। आइए ये पता लगाएँ कि इस प्रकार का ग्राफ कैसे खींचा जाता है।
तेरह दशमलव पाँच, दूरी समय ग्राफ। आपने ये पाया होगा कि समाचार पत्र पत्रिकाएँ आदि सूचनाओं को रोचक बनाने के लिए उन्हें विभिन्न प्रकार के ग्राफों के रूप में प्रस्तुत करती हैं। जैसा कि चित्र तेरह दशमलव आठ में दिए गए ग्राफ के प्रकार को स्तंभ ग्राफ कहते हैं। ग्राफीय निरूपण का एक अन्य प्रकार वृत्तारेख या पाई चित्र है, जैसा कि चित्र तेरह दशमलव नौ में दिया गया है। चित्र तेरह दशमलव एक शून्य में दिया गया ग्राफ रेखा ग्राफ का उदाहरण है। दूरी समय ग्राफ को सामान्यतया रेखा ग्राफ द्वारा निरूपित किया जाता है। आइए इस प्रकार का ग्राफ बनाना सीखें। यहाँ पृष्ठ 160 में चित्र 13.8 में किसी टीम द्वारा प्रत्येक ओवर में बने रनों को बताता स्तंभ ग्राफ दिया गया है। यहाँ पृष्ठ 160 में चित्र 13.8 में किसी टीम द्वारा प्रत्येक ओवर में बने रनों को बताता स्तंभ ग्राफ दिया गया है, जिसके एक भाग में ओवर और दूसरे भाग में रन दिए गए हैं। दूसरे भाग चित्र 13.9 में वायु का संघटन बताता वृत्तारेख दिया गया है, जिसे तीन भागों में विभाजित किया गया है। पहला नाइट्रोजन, दूसरा ऑक्सीजन और तीसरा अन्य गैसें। इसे तीन अलग-अलग रंगों द्वारा बताया गया है। तीसरे चित्र तेरह दशमलव एक शून्य में किसी बच्चे की आयु व भार को बताता रेखा ग्राफ दिया गया है, जिसके एक भाग में आयु वर्ष में और दूसरे भाग में भार किलोग्राम में दिया गया है। पृष्ठ एक सौ इकसठ।
एक ग्राफ पेपर लीजिए। चित्र तेरह दशमलव ग्यारह में बताए अनुसार इस पर एक दूसरे के लंबवत दो रेखाएँ खींचिए। क्षैतिज रेखा पर x डैश ओ एक्स अंकित कीजिए। इसे x अक्ष कहते हैं। इसी प्रकार ऊर्ध्वाधर रेखा पर y ओ y डैश अंकित कीजिए। इसे y अक्ष कहते हैं।
एक्स ओ एक्स डैश तथा वाई ओ वाई डैश का प्रतिच्छेद बिंदु मूल बिंदु ओ कहलाता है। जिन दो राशियों के बीच ग्राफ खींचा जाता है, उन्हें इन्हीं दो अक्षों के अनुदिश बताया जाता है। हम x अक्ष पर धनात्मक मानों को OX के अनुदिश बताते हैं। इसी प्रकार y अक्ष पर धनात्मक मानों को OY के अनुदिश बताते हैं। इस अध्याय में हम केवल राशियों के धनात्मक मानों पर ही विचार करेंगे, इसलिए हम चित्र तेरह दशमलव ग्यारह में बताए गए केवल छायांकित भाग का ही उपयोग करेंगे।
यहाँ पृष्ठ 161 पर चित्र 13.11 दिया गया है, जिसमें ग्राफ पेपर पर एक्स अक्ष तथा वाई अक्ष दिए गए हैं। बूझो तथा पहेली ने किसी कार द्वारा चली गई दूरी तथा इस दूरी को तय करने में लगा समय पता लगाया। उनके आंकड़े सारणी 13.6 में दिए गए हैं। यहाँ पृष्ठ 161 पर सारणी 13.6 दी गई है, जिसमें किसी कार की गति को दिया गया है। इस सारणी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहला भाग समय का है और दूसरा भाग दूरी का है। दिए गए समय इस प्रकार हैं: शून्य, एक मिनट, दो मिनट, तीन मिनट, चार मिनट और पाँच मिनट। दी गई दूरी है शून्य, एक किलोमीटर, दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर, चार किलोमीटर और पाँच किलोमीटर। आप यहाँ दिए गए चरणों को अपनाकर ग्राफ बना सकते हैं। दो अक्षों को निरूपित करने के लिए दो लंबवत रेखाएं खींचिए तथा चित्र 13.11 में दिए गए अनुसार उन पर OX तथा OY अंकित कीजिए। यह निश्चित कीजिए कि x अक्ष के अनुदिश किस राशि को बताना है तथा y अक्ष के अनुदिश किसे बताना है। X अक्ष के अनुदिश समय तथा y अक्ष के अनुदिश दूरी बताइए। ग्राफ पर दूरी को निरूपित करने के लिए कोई पैमाना चुनिए तथा समय के निरूपण के लिए कोई अन्य पैमाना चुनिए। कार की गति के लिए ये पैमाने इस प्रकार हो सकते हैं। समय एक मिनट बराबर एक सेंटीमीटर, दूरी एक किलोमीटर बराबर एक सेंटीमीटर।
चुने गए पैमाने के अनुसार समय तथा दूरी के मानों को अपने-अपने अक्षों पर अंकित कीजिए। कार की गति के लिए समय को x अक्ष पर मूल बिंदु से एक मिनट, दो मिनट और इसी तरह चलते हुए द्वारा अंकित कीजिए। इसी प्रकार दूरी एक किलोमीटर, दो किलोमीटर और ऐसे ही y अक्ष पर अंकित कीजिए, जैसा कि चित्र तेरह दशमलव बारह में बताया गया है। अब आपको दूरी तथा समय के मानों के प्रत्येक समुच्चय को ग्राफ पेपर पर निरूपित करने के लिए उस पर बिंदु अंकित करने हैं। सारणी तेरह दशमलव छह के क्रम संख्या एक के प्रेक्षण में यह बताया गया है कि समय जीरो मिनट पर चली गई दूरी भी शून्य है।
पृष्ठ एक सौ बासठ। यहाँ पृष्ठ एक सौ बासठ पर चित्र तेरह दशमलव एक दो दिया गया है। इस चित्र में ग्राफ बनाना बताया गया है, जिसके एक भाग में समय मिनट में और दूसरे भाग में दूरी किलोमीटर में दी गई है।
अब आपको दूरी तथा समय के मानों के प्रत्येक समुच्चय को ग्राफ पेपर पर निरूपित करने के लिए उस पर बिंदु अंकित करने हैं। सारणी तेरह दशमलव छह के क्रम संख्या एक के प्रेक्षण में यह बताया गया है कि समय जीरो मिनट पर चली गई दूरी भी शून्य है। मानों के इस समुच्चय की ग्राफ पेपर पर स्थिति मूल बिंदु पर है। एक मिनट के पश्चात कार ने एक किलोमीटर दूरी चली है। मानों के इस समुच्चय को अंकित करने के लिए x अक्ष पर एक मिनट को निरूपित करने वाले बिंदु को जानिए। इस बिंदु पर y अक्ष के समांतर रेखा खींचिए। इसके पश्चात y अक्ष पर एक किलोमीटर दूरी के संगत बिंदु से x अक्ष के समांतर रेखा खींचिए। वो बिंदु जिस पर ये दोनों रेखाएँ एक दूसरे को काटती हैं, ग्राफ पेपर पर इस मानों के समुच्चय को निरूपित करता है, जैसा कि चित्र तेरह दशमलव बारह में बताया गया है। इसी प्रकार ग्राफ पेपर पर मानों के विभिन्न समुच्चयों के तदनुरूपी बिंदुओं को अंकित कीजिए।
चित्र तेरह दशमलव एक दो में विभिन्न समयों पर कार की स्थितियों के सभी बिंदुओं के समुच्चयों को ग्राफ पर बताया गया है। चित्र तेरह दशमलव एक दो में बताए गए अनुसार इन बिंदुओं को मिलाइए। बिंदुओं को मिलाने पर सरल रेखा प्राप्त होती है। ये कार की गति का दूरी समय ग्राफ है।
यदि दूरी समय ग्राफ एक सरल रेखा है तो ये संकेत करता है कि वस्तु किसी नियत चाल से गति कर रही है, परंतु यदि किसी वस्तु की चाल लगातार परिवर्तित होती है तो ग्राफ की आकृति कुछ भी हो सकती है। व्यापक रूप में पैमाने का चयन इतना सरल नहीं होता जितना चित्र तेरह दशमलव एक दो तथा चित्र तेरह दशमलव एक तीन में दिया गया है। हमें x अक्ष तथा y अक्ष पर वांछित राशियों को निरूपित करने के लिए दो भिन्न पैमानों का चयन करना पड़ सकता है। आइए इस प्रक्रिया को एक उदाहरण की सहायता से समझते हैं।
आइए फिर उसी बस की गति पर विचार करते हैं, जिसके द्वारा पहेली और उसके मित्र पिकनिक पर गए थे। बस द्वारा तय की गई दूरी तथा लिया गया समय सारणी तेरह दशमलव पाँच में बताए गए हैं। बस द्वारा तय की गई कुल दूरी 80 किलोमीटर है। यदि हम एक किलोमीटर बराबर एक सेंटीमीटर पैमाना चुनने का निश्चय करें तो हमें 80 सेंटीमीटर का अक्ष खींचना होगा, जो कागज की शीट पर संभव नहीं है। इसके विपरीत 10 किलोमीटर बराबर एक सेंटीमीटर का पैमाना चुनने पर हमें केवल 8 सेंटीमीटर लंबाई के अक्ष की आवश्यकता होगी। ये पैमाना काफी सुविधाजनक होगा, परंतु ये ग्राफ ग्राफ पेपर के एक छोटे भाग को ही ढकेगा। ग्राफ खींचने के लिए पैमाने का चयन करते समय कुछ बातों को ध्यान में रखना चाहिए, जो इस प्रकार हैं। प्रत्येक राशि के अधिकतम और न्यूनतम मानों के बीच अंतर, प्रत्येक राशि के मध्यवर्ती मान, ताकि उन मानों को ग्राफ पर चुने गए पैमाने के आधार पर अंकित करना सुविधाजनक हो, तथा जिस पेपर पर ग्राफ खींचना है उसके अधिकतम भाग का उपयोग करना।
मान लीजिए आपको 25 सेंटीमीटर गुणा 25 सेंटीमीटर आमाप का एक ग्राफ पेपर दिया गया है। ऊपर दी गई शर्तों को पूरा करने तथा सारणी 13.5 के आंकड़ों को समायोजित कर सकने के लिए एक पैमाना इस प्रकार हो सकता है, जैसे दूरी 5 किलोमीटर बराबर 1 सेंटीमीटर तथा समय 6 मिनट बराबर 1 सेंटीमीटर। पृष्ठ एक सौ तिरसठ। यहाँ पृष्ठ एक सौ तिरसठ पर चित्र तेरह दशमलव एक तीन दिया गया है, जिसमें बस की गति बताता एक ग्राफ दिया गया है, जिसके एक भाग में समय मिनट में और दूसरे भाग में दूरी किलोमीटर में दी गई है। क्या अब आप बस की गति के लिए दूरी समय ग्राफ खींच सकते हैं? क्या आपके द्वारा खींचा गया ग्राफ चित्र तेरह दशमलव एक तीन में बताए गए ग्राफ के समरूप है?
यदि सारणी द्वारा प्रस्तुत आंकड़ों से तुलना करें तो दूरी समय ग्राफ हमें गति के बारे में विविध प्रकार की जानकारी प्रदान करता है। उदाहरण के लिए, सारणी 13.5 से हमें केवल कुछ निश्चित समय अंतरालों पर ही बस द्वारा तय की गई दूरी के बारे में जानकारी मिलती है। इसके विपरीत, दूरी समय ग्राफ से हम समय के किसी भी क्षण पर बस द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात कर सकते हैं। मान लीजिए, हम 8:15 AM पर बस द्वारा चली गई दूरी ज्ञात करना चाहते हैं। इसके लिए हम x अक्ष पर उस समय यानी 8:15 AM के संगत बिंदु अंकित कर सकते हैं, जैसा कि चित्र 13.14 में दिया गया है। मान लीजिए वो बिंदु A है। अब हम बिंदु A पर x अक्ष के लंबवत अथवा y अक्ष के समांतर एक रेखा खींचते हैं। फिर हम ग्राफ के जिस बिंदु T पर यह लंबवत रेखा ग्राफ को काटती है, उस बिंदु पर चिन्ह लगाते हैं, जैसा कि चित्र 13.14 में दिया गया है।
इसके पश्चात हम T से होकर जाने वाली x अक्ष के समांतर रेखा खींचते हैं। ये y अक्ष को बिंदु B पर काटती है। Y अक्ष पर बिंदु B के संगत दूरी OB हमें आठ बजकर पंद्रह मिनट यानी आठ बजकर पंद्रह ए एम पर बस द्वारा किलोमीटर में तय की गई दूरी प्रदान करती है। ये दूरी किलोमीटर में कितनी है? क्या आप नौ बजकर पैंतालीस ए एम यानी नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर बस द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात करने में पहेली की सहायता कर सकते हैं? क्या आप दूरी समय ग्राफ से बस की चाल भी ज्ञात कर सकते हैं?
यहाँ पृष्ठ एक पर चित्र 13.14 दिया गया है। इस चित्र में बस की गति का दूरी समय ग्राफ बताया गया है, जिसमें x अक्ष पर समय AM में और y अक्ष पर दूरी किलोमीटर में दी गई है।
प्रमुख शब्द रेखा ग्राफ,
ग्राफ,
असमान गति, सरल लोलक, आवर्तकाल,
दोलन, चाल, एक समान गति।
समय का मात्रक। पृष्ठ एक सौ चौंसठ।
आपने क्या सीखा? एकांक समय में किसी वस्तु द्वारा चली गई दूरी को उसकी चाल कहते हैं।
वस्तुओं की चाल ये निर्णय लेने में हमारी सहायता करती है कि कौन दूसरों से तेज चल रहा है।
किसी वस्तु की चाल उसके द्वारा तय की गई दूरी को उस दूरी को चलने में लिए गए समय से विभाजित करने पर प्राप्त होती है। इसका मूल मात्रक मीटर प्रति सेकंड यानी मीटर पर सेकंड है।
आवर्ती घटनाओं का उपयोग समय मापन में किया जाता है। लोलक की आवर्ती गति का उपयोग घड़ियों के बनाने में होता रहा है।
वस्तुओं की गति को उनके दूरी समय ग्राफ द्वारा चित्रात्मक रूप में प्रस्तुत किया जा सकता है।
नियत चाल से गति करने वाली वस्तु का दूरी समय ग्राफ एक सरल रेखा होता है।
अभ्यास एक। यहाँ दी गई गतियों का वर्गीकरण सरल रेखा के अनुदिश वर्तुल तथा दोलन गति में कीजिए। क, दौड़ते समय आपके हाथों की गति।
ख, सीधी सड़क पर गाड़ी को खींचते घोड़े की गति।
ग, मैरी गो राउंड झूले में बच्चे की गति।
घ, सी सौ झूले पर बच्चे की गति।
च, विद्युत घंटी के हथौड़े की गति।
छ, सीधे पुल पर रेलगाड़ी की गति।
दो, इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? क, समय का मूल मात्रक सेकंड है।
ख, प्रत्येक वस्तु नियत चाल से गति करती है।
ग, दो शहरों के बीच की दूरियां किलोमीटर में मापी जाती हैं।
घ, किसी दिए गए लोलक का आवर्तकाल नियत नहीं होता।
च, रेलगाड़ी की चाल मीटर प्रति घंटा यानी मीटर पर आवर में व्यक्त की जाती है। पृष्ठ एक सौ पैंसठ।
तीन, कोई सरल लोलक 20 दोलन पूरे करने में 32 सेकंड लेता है। लोलक का आवर्तकाल क्या है?
चार, दो स्टेशनों के बीच की दूरी 240 किलोमीटर है। कोई रेलगाड़ी इस दूरी को तय करने में चार घंटे लेती है। रेलगाड़ी की चाल परिकलित कीजिए।
पाँच, किसी कार के पथमापी का आठ तीस ए एम पर पाठ्यांक सत्तावन हजार तीन सौ इक्कीस दशमलव शून्य किलोमीटर है। यदि आठ पचास ए एम पर पथमापी का पाठ्यांक परिवर्तित होकर सत्तावन हजार तीन सौ छत्तीस दशमलव शून्य किलोमीटर हो जाता है तो कार द्वारा चली गई दूरी कितनी है? कार की चाल किलोमीटर प्रति मिनट में परिकलित कीजिए। इस चाल को किलोमीटर पर आर में भी व्यक्त कीजिए।
छह, सलमा अपने घर से साइकिल पर विद्यालय पहुंचने में 15 मिनट लेती है। यदि साइकिल की चाल 2 मीटर प्रति सेकंड है तो घर से विद्यालय की दूरी परिकलित कीजिए।
सात। यहां दी गई स्थितियों में गति के दूरी समय ग्राफ की आकृति बताइए। क, नियत चाल से गति करती कार।
ख, सड़क के किनारे खड़ी कोई कार।
आठ। यहां दिए गए में से कौन सा संबंध सही है? क, चाल बराबर दूरी गुणा समय।
ख, चाल बराबर दूरी बटा समय।
ग, चाल बराबर समय बटा दूरी।
घ, चाल बराबर एक बटा दूरी गुणा समय।
नौ। चाल का मूल मात्रक है क, किलोमीटर प्रति मिनट।
ख, मीटर प्रति मिनट।
ग, किलोमीटर प्रति घंटा।
घ, मीटर प्रति सेकंड।
दस। कोई कार 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से 15 मिनट चलती है। इसके पश्चात वो 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से 15 मिनट चलती है। कार द्वारा तय की गई कुल दूरी होगी क 100 किलोमीटर,
ख, 25 किलोमीटर।
ग 15 किलोमीटर।
घ, 10 किलोमीटर। पृष्ठ एक सौ छियासठ। ग्यारह। मान लीजिए चित्र तेरह दशमलव एक तथा तेरह दशमलव दो में बताए गए फोटोग्राफ 10 सेकंड के अंतराल पर खींचे गए। यदि इन फोटोग्राफों में 100 मीटर की दूरी को 1 सेंटीमीटर द्वारा बताया गया है तो तीव्रतम कार की चाल परिकलित कीजिए।
चित्र तेरह दशमलव पंद्रह में दो वाहनों ए तथा बी की गति के दूरी समय ग्राफ बताए गए हैं। इनमें से कौन सा वाहन अपेक्षाकृत तीव्र गति से चल रहा है? यहां प्रश्न 12 के साथ चित्र तेरह दशमलव पंद्रह दिया गया है। इसमें दो वाहनों की गति के दूरी समय ग्राफ दिए गए हैं। इस चित्र में एक्स अक्ष पर समय और वाई अक्ष पर दूरी बताई गई है।
तेरह। यहाँ दूरी समय ग्राफों में से कौन उस ट्रक की गति को बताता है जिसमें उसकी चाल नियत नहीं है? यहाँ पृष्ठ 166 पर समय और दूरी को बताते चार ग्राफ दिए गए हैं। आपको इन ग्राफों को पहचान कर बताना है कि इन दूरी समय ग्राफों में से उस ट्रक की गति को बताता ग्राफ कौन सा है जिसमें उसकी चाल नियत नहीं है। पृष्ठ एक सौ सड़सठ।
विस्तारित अधिगम, क्रियाकलाप और परियोजना कार्य। एक, आप अपनी धूप घड़ी स्वयं बना सकते हैं तथा अपने स्थान पर दिन का समय अंकित करने के लिए इसे प्रयोग कर सकते हैं। सबसे पहले एटलस की सहायता से अपने शहर का अक्षांश ज्ञात कीजिए। गत्ते का त्रिभुजाकार टुकड़ा इस प्रकार काटिए कि उसका एक कोण आपके स्थान के अक्षांश के बराबर हो तथा इसका सम्मुख कोण समकोण हो। इस टुकड़े को जिसे नोमोन कहते हैं, किसी वृत्ताकार बोर्ड पर चित्र तेरह दशमलव सोलह में बताए अनुसार उसके व्यास के अनुदिश ऊर्ध्वाधर जड़ दीजिए। नोमोन को वृत्ताकार बोर्ड में व्यास के अनुदिश खांचा बनाकर भी जड़ा जा सकता है।
अब कोई ऐसा खुला स्थान चुनिए जहाँ दिन में अधिकांश समय धूप पड़ती हो। फर्श पर उत्तर दक्षिण दिशा के अनुदिश एक रेखा अंकित कीजिए। जैसा कि चित्र तेरह दशमलव एक छह में बताए गए अनुसार धूप में धूप घड़ी रखिए। दिन के समय जितना जल्दी संभव हो सके, मान लो आठ बजे यानी आठ ए एम पर वृत्ताकार बोर्ड पर नोमोन की छाया की नोक की स्थिति अंकित कीजिए। पूरे दिन प्रत्येक घंटे के पश्चात नोक की स्थिति अंकित करते रहिए। चित्र तेरह दशमलव एक छह में बताए गए अनुसार अंकित किए गए प्रत्येक बिंदु को नोमोन के आधार के उस बिंदु से मिलाने वाली रेखाएँ खींचिए जिस पर उस स्थान का अक्षांश कोण बना है। इन रेखाओं को वृत्ताकार बोर्ड पर उसकी परिधि तक बढ़ाइए। आप इस धूप घड़ी का उपयोग करके अपने स्थान पर दिन का समय ज्ञात करने के लिए कर सकते हैं। याद रखिए, चित्र तेरह दशमलव एक छह में बताए गए अनुसार नोमोन को सदैव उत्तर दक्षिण दिशा में ही रखना चाहिए। यहाँ पृष्ठ एक सौ सड़सठ पर चित्र तेरह दशमलव एक छह में समय ज्ञात करने के लिए एक धूप घड़ी दी गई है, जिसमें उत्तर और दक्षिण दिशाओं को बताया गया है।
दो, संसार के विभिन्न भागों में प्राचीन काल में समय मापने की जो युक्तियाँ उपयोग की जाती थीं, उनके विषय में सूचनाएँ एकत्र कीजिए। प्रत्येक पर एक संक्षिप्त लेख लिखिए। इस लेख में युक्ति का नाम, उद्भव का स्थान, उपयोग किए जाने वाला काल, वो मात्रक जिसमें समय मापा जाता था तथा यदि संभव हो सके तो युक्ति का फोटोग्राफ अथवा रेखा चित्र भी सम्मिलित किया जा सकता है।
पृष्ठ एक सौ अड़सठ।
तीन, दो मिनट का समय अंतराल माप सकने वाली रेत घड़ी का मॉडल बनाइए, जैसा कि चित्र तेरह दशमलव एक सात में दिया गया है।
चार, किसी पार्क में जाकर झूला झूलते समय आप एक रोचक क्रियाकलाप कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक घड़ी चाहिए। झूले पर बिना किसी को बैठाए उसे दोलन करने दीजिए। जिस प्रकार आपने लोलक का आवर्तकाल ज्ञात किया था, उसी प्रकार इसका आवर्तकाल ज्ञात कीजिए। ये सुनिश्चित कर लें कि झूले की गति को कोई झटका नहीं लगना चाहिए। अब अपने किसी मित्र से झूले पर बैठने के लिए कहिए। झूले को एक धक्का देकर इसे स्वाभाविक रूप से झूलने दीजिए। इसका आवर्तकाल फिर मापिए। इस क्रियाकलाप को विभिन्न व्यक्तियों को झूले पर बैठाकर दोहराइए। विभिन्न प्रकरणों में मापे गए झूले के आवर्तकालों की तुलना कीजिए। इस क्रियाकलाप से आप क्या निष्कर्ष निकालते हैं?
क्या आप जानते हैं, भारतवर्ष में समय अनुरक्षण सेवा नई दिल्ली की राष्ट्रीय भौतिकी प्रयोगशाला द्वारा प्रदान की जाती है। यहाँ जिन घड़ियों का उपयोग किया जाता है, वे समय अंतराल की माप एक सेकंड के दस लाखवें भाग की यथार्थता के साथ कर सकती हैं। संसार की सर्वाधिक यथार्थ घड़ी संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए के राष्ट्रीय मानक एवं प्रौद्योगिकी संस्थान द्वारा विकसित की गई है। ये घड़ी दो करोड़ वर्ष तक चलते रहने के पश्चात एक सेकंड तेज अथवा मंद होगी। इसी के साथ 18 पाठों की इस पुस्तक का पाठ तेरह शीर्षक गति एवं समय यहाँ समाप्त हुआ। वाचन शालिनी सिंह और वैभव श्रीवास्तव।
तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग जगबंधु जाना, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.